हेलो आज हम बनाने जा रहे हैं पनी टिक्का पनी टिक्का के लिए हमें सबसे पहले चाहिए 1500 ग्राम दाई जो हमने लेनी है वो गाड़ी दाई लेनी जिसमें पानी की कॉंटिटी ज़्यदा ना हो एक डॉल में हम दाई ले लेंगे इसमें हम एड़ करेंगे भुना हुआ भीशन दो चमच लाल मिच पाड़र आधा चमच हल्दी पाड़र एक चौथा चमच नमक अजवाइन एक चौथा चमच सर्सों का तेल दो चमच इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें मैट करेंगे प्याज और शिम्ला मिच प्याज और शिम्ला मिच को हमने क्यूब की आगार में काट लिया है इसमें मैट करेंगे पनीर और इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसे मैरिनेट करेंगे इसे आधे गंटे के लिए मैरिनेशन के बाद हम पनीर प्यास और शिम्ला मिच को स्क्विवर पर लगा देंगे इसे हमें स्क्विवर पर इस तरह से लगाना है कि सबसे पहले जैसे शिम्ला मिच फिर प्यास फिर पनीर और इसी सिक्वेंस में हमें इस पर लगाना है एक स्क्विवर पर हम दो से तीन पनीर और पनीर प्यास और शिम्ला मिच के टिक्विवर लगाएंगे एक स्क्विवर लगाएंगे उसे तरहन दो से क्विवर लगाएंगे जैसे लगाएंगे झाल झाल next हमें लेना है größ, grill पें थेल लगा लेंए अच्छा से electric grill की जगा पे आप तवे का भी इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर you gril pan का यूज़ कर सकते है grill जब गर में होजाँ द ही और माद स्क्थरीवाइश को इसकी रखेए जैसे ही एक साइट हो जाए हमें इसे दूसरी तरफ से पलट देना है जिससे कि हमारे पनीर जलेना इसी तरह हमें सभी साइट से इसे अच्छे से ग्रिल दर लिना है ताकि यह बिल्कुल इवेली ग्रिल हो जाए तो इसे हमें टोटल दस से बारा मिनट साइट चेंज करके पकाना है जब एक साइट हो जाए तो हमें इसे दूसरी साइट में पलट देना है जासा कि आप देख सकते हैं पने टिक का लगवब रेडी है तो आपको वीडियो कैसे लगी जरूर बताइएगा इस वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अरण को सब्सक्राइब करें